Hey everyone, welcome to our channel JKSSB ADDA 614। ठीक है, अभी यहाँ पे हमने पंचायत का AccountAssistant का यहाँ पे PHYSICS का सिलेबस जो है ना वो हमने शुरू करना है। ठीक है, और जितने भी PHYSICS के टॉपिक होंगे वो हम MCQs के अंदर करेंगे। मैं यहाँ पे थ्योरेटिकल पार्ट आपको बाद में कराऊंगा, बट पहले आपको बताना कि एग्ज़ाम के अंदर कैसे क्वेश्चंस पूछे गए हैं। ठीक है, आ, वही उसके ऊपर ही हम डिस्कस करेंगे। तो ये वीडियो रहेगी पंचायत AccountAssistant और जो तैयारी कर रहा है JKSSB 4th CLASS की, उसके लिए भी ये वीडियोस इंपॉर्टेंट रहेगी। इसमें हम टॉप 30 प्लस, अ, MCQs जो हैं वो जो प्रीवियस ईयर में पूछे जाते हैं SI UNIT के, वो हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो पहला मैं आपको एक पेज दूंगा, उसका आप स्क्रीनशॉट रख लेना भाई। ये जो पेज है इसका आप स्क्रीनशॉट ले लेना, इसमें थोड़ा थ्योरेटिकल पार्ट पूरा दिया हुआ कि थोड़ा सा ड्राइव करके। ठीक है, जैसे यहाँ पे आपको ये पता होना चाहिए कि यो यहाँ पे जो मेन सिस्टम ऑफ यूनिट्स होते हैं ना, वो यहाँ पे देखो भाई कौन कौन से होते हैं। CGS होता है, CGS मतलब C से सेंटीमीटर, G से यहाँ पे ग्राम और S से यहाँ पे सेकंड। ये यहाँ पे आपके इंपॉर्टेंट है। एक CGS होता है, एक FPS होता है, एक MKS होता है और एक SI system होते हैं। ठीक है, ये सारे के सारे क्या हैं, ये सिस्टम्स हैं यहाँ पे। तो FPS मतलब फुट, पाउंड और सेकंड सिस्टम। अगर MKS की बात करेगा तो मीटर, किलोग्राम और सेकंड सिस्टम। और SI आपको पता ही है, टी-, ठीक है, SI का था इंटरनेशनल स्टैंडर्ड सिस्टम। ठीक है, SI की फुल फॉर्म क्या होती है, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड UNIT. तो यहाँ पे बात करते हैं तो there are 7 fundamental quantities in international system. ठीक है, ये SI है ना, 7 यहाँ पे फंडामेंटल्स यहाँ पे क्वांटिटी हैं। यो आपको दिया है फिजिकल क्वांटिटीज आपको दी है, जैसे मास, मास का ऐसे UNIT है किलोग्राम, लेंथ में होगा तो उसका ऐसे UNIT होगा मीटर में, टाइम का पूछा जाए तो सेकंड में होगा, टेम्परेचर का केल्विन, ल्यूमिनस का होगा तो इंटेंसिटी कैंडला, इलेक्ट्रिसिटी करंट होगा तो एम्पियर होगा, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस होगा तो उसका होगा मोल। और ये दिए हैं SI UNIT के यहाँ पे सिंबल्स। ठीक है, ये सारे के सारे क्या यहाँ पे सिंबल्स हैं यहाँ पे। और यहाँ पे ये भी दो इंपॉर्टेंट है, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। ये दो सप्लीमेंट्री यूनिट्स होते हैं रेडियन। ठीक है, ये यूज होता है किसके लिए, प्लेन एंगल के लिए, और स्ट्री रेडियन यूज होता है यहाँ पे सॉलिड एंगल्स के लिए। तो यहाँ पे बात करते हैं माइक्रोन की। तो माइक्रोन क्या है, माइक्रोन क्या है, एक स्मॉलेस्ट UNIT है फॉर मेजरमेंट ऑफ लेंथ। ठीक है, लेंथ का यहाँ पे जो स्मॉलेस्ट UNIT होता है ना, लेंथ को मेजर करने के लिए स्मॉलेस्ट UNIT जो हम यूज करते हैं वो होता है यहाँ पे माइक्रोन। ठीक है, तो यहाँ पे ये क्वेश्चन पूछा जाएगा 1 माइक्रोन is equals to कितने मीटर, तो यहाँ पे 10 की पावर माइनस सिक्स एम होगा। ठीक है, 1 माइक्रोन इसके बराबर होता है। तो एंगस्ट्रॉम, ठीक है, ये आता है आपका एटॉमिक PHYSICS में यूज होता है। Angstrom is a unit of length. ठीक है, ये भी क्या है कि लेंथ का ही UNIT है।
इन विच यहाँ पे हम क्या करेंगे, यो एटम का साइज मेजर करने के लिए होगा भाई, ठीक है। Size of atom is measured and is used in atomic physics. और वन एंगस्ट्रॉन, एंगस्ट्रॉन का यहाँ पे ए की पावर जीरो डिग्री ये वाला होगा, ठीक है। तो वन एंगस्ट्रॉन कि, किसके, के, कितने मीटर के होता है, टेन की पावर माइनस टेन मीटर। तो ये भी आपको याद रखना है यहाँ पे। तो लाइट ईयर क्या होगा भाई, ठीक है। लाइट ईयर कुछ नहीं है भाई, ये वो होता है कि एक साल के अंदर लाइट ने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया है उसी को हम बोलते हैं लाइट ईयर। तो यहाँ पे light is a unit of distance, यहाँ पे भी लाइट ईयर आएगा तो वहाँ पे कौन सा यूनिट होगा उसका, डिस्टेंस होगा। Travelled by light in free space and is used in astrophysics, ठीक है। एस्ट्रोफिजिक्स मतलब ये स्पेस के ऊपर, उसके ऊपर स्टडी करने वाले के। तो यहाँ पे बोलता है कि वन लाइट ईयर, तो वन लाइट ईयर होता है ना वो किसके बराबर होता है, नाइन पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर फिफ्टीन मीटर के बराबर होता है। फिर यहाँ पे आता है फर्मी, तो one fermi is equal to ten की पावर माइनस फिफ्टीन मीटर। अब हम यहाँ पे कुछ इसके MCQs देख लेते हैं, ठीक है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में काफ़ी बार वो पूछे भी जाते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की बात करते हैं यहाँ पे, what is the unit for measuring the amplitude of sound. यहाँ पे भी साउंड आएगा तो मैंने आपको ये पहले बताया तो क्या आंसर होगा उसका, डेसिबल होगा। तो option number A is the right answer, ये मैंने पहले के आपको बताया भी था क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर सेकंड है वन नैनोमीटर is equals to, ठीक है। वन नैनोमीटर ये होता है, ये किसके बराबर होगा, ये होता है टेन की पावर माइनस नाइन मीटर के बराबर होता है, ठीक है। नैनो मतलब प्रीफिक्स, प्रीफिक्स, ठीक है। तो वन नैनोमीटर ये होता है वो किसके बराबर होगा, टेन की पावर माइनस नाइन मीटर। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्ड की बात करते हैं, bar is the unit of. देखो बार जो ना ये यूनिट है किसका, एटमॉस्फेरिक प्रेशर का, प्रेशर का यूनिट है बार, ओके। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो क्वेश्चन नंबर फोर्थ की बात करते हैं, तो देखो यहाँ पे लाइट ईयर आ गया, तो light year is measurement of light year होगा। तो मैंने क्या बोला था कि लाइट ईयर क्या होता है कि एक साल के अंदर लाइट ने कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया हुआ है, ठीक है। लाइट ने एक साल के अंदर कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया हुआ, तो लाइट ईयर किसका मेजरमेंट हो रहा है यहाँ पे, डिस्टेंस का हो रहा है, यहाँ पे डिस्टेंस की मेजरमेंट हो रही है। तो यहाँ पे कोई भी ऑप्शन में डिस्टेंस है तो वही इसका आंसर हो जाएगा। स्पीड ऑफ एरोप्लेन नहीं होगा, स्पीड ऑफ लाइट नहीं होगा, स्टेलर डिस्टेंस, तो option number C is the इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन से निगलेक्ट करना भी आपको आना चाहिए। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की बात करते हैं, तो one fathom is equals to, पहले बात करता हूँ फैथोम। तो फैथोम का यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि ये, ये क्या है, एक इंस्ट्रूमेंट है, ये मेजर करता है क्या यहाँ पे, depth of sea, depth of sea, sea की गहराई को नापने के लिए यहाँ पे एक इंस्ट्रूमेंट यूज होता है, वो कौन सा होता है, फैथोमीटर, ठीक है। तो जब भी यहाँ पे वर्ड फैथोम आएगा कहीं भी दिखा क्वेश्चन के अंदर तो उसका आंसर क्या होगा, डेप्थ होगा, ठीक है। डेप्थ मतलब गहराई नापने के लिए। और यहाँ पे क्वेश्चन में ये पूछा गया कि वन फैथोम जो है, ठीक है, वन फैथोम वो किसके बराबर है, ठीक है। अब ऑप्शन में यहाँ पे दिया है फीट, मीटर, फीट और सेंटीमीटर।
अब आपको मैं बताता हूँ कि मीटर से शुरू करता हूँ। वन फैथोम जो है ना वो कितने मीटर होता है, तो वो होता है one point eight two nine metre होता है। तो इट मीन्स यहाँ पे वो मीटर वाला ऑप्शन है वो क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। ये सिक्स मीटर के बराबर तो हुआ नहीं, क्योंकि वन फैथम होता है one point eight two nine metre. अब बात करते हैं यहाँ पे सेंटीमीटर की और फीट की। तो वन फैथोम जो होगा वो सेंटीमीटर में कितना होगा, वन फैथोम कितना सेंटीमीटर होता है, तो ये हो जाएगा one eight two point nine metre, ठीक है। ये नाइन है ना, तो ये आ जाएगा नाइन मीटर, ठीक है, eight two point A sorry eight nine metre, ठीक है। तो यहाँ पे ये हंड्रेड सेंटीमीटर वाला ये ऑप्शन भी क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। अब बात आई यहाँ पे वन फैथोम की, तो वन फैथोम कितने फीट का होता है, तो वो यहाँ पे हो जाएगा सिक्स फीट। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो option number A is the right answer हो जाएगा। मैंने ये चीज़ें क्यों लिखी, क्योंकि ऐसे एग्जाम में ये भी पूछा जाता है आपसे, ठीक है। और कल को पूछ लिया कि मीटर में कितना होगा वन फैथोम या सेंटीमीटर में कितना होगा, वो भी आपको पता होना चाहिए। तो वन, इसका आंसर क्या हो जाएगा, one fathom is equals to six feet. तो आपका answer A is the right answer होगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, सॉरी सिक्स की बात करते हैं। How many dynes are there in one gram weight. One gram weight के अंदर यहाँ पे कितने डाइन्स होते हैं, वन ग्राम वेट के अंदर यहाँ पे कितने डाइन्स होते हैं, तो यहाँ पे इसका आंसर हो जाएगा नाइन हंड्रेड एटी वन डाइन्स होते हैं, ठीक है, नाइन हंड्रेड एटी वन डाइन्स होते हैं। अब बात कर लेते हैं डाइन्स की, तो डाइन्स क्या है, डाइन्स यहाँ पे यूनिट है। डाइन्स किसका यूनिट है यहाँ पे, फोर्स का। डाइन्स यूनिट है किसका, फोर्स का। और ये कौन सा एसआई सिस्टम नहीं है, ये एसआई सिस्टम नहीं है, ये किस में होगा, फोर्स का, ये फोर्स का होगा सी जी एस सिस्टम के अंदर, ठीक है, सी जी एस सिस्टम के अंदर। कई क्वेश्चन यहाँ पे एसआई यूनिट पूछ लेता है और कई बार सी जी एस यूनिट पूछ लेता है, ठीक है। तो जैसे सी जी एस यूनिट ऑफ किसका, डाइन का, तो वो क्या हो जाएगा, फोर्स हो जाएगा, ठीक है। डाइन क्या यूनिट है किसका, फोर्स का, बट सी जी एस वाला। आई होप कि ये आपको क्लियर हो गया होगा। तो यहाँ पे एक चीज़ और बता देता हूँ यहाँ पे कि वन डाइन जो होता है ना, वन डाइन वो कितने न्यूटन के बराबर होता है, zero point zero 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 one newton. तो ये चीज़ें हैं ना, ये आपको नोट डाउन रख लेनी। जो चीज़ें मैं एक्स्ट्रा बनाता पढ़ाता हूँ ना, वो चीज़ें आपने नोट डाउन कर लेनी है एक्स्ट्रा। क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करते हैं। How many ergs are there in one joule. One joule के अंदर यहाँ पे कितने अर्ग्स होते हैं, तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा यहाँ पे टेन की पावर सेवन अर्ग्स हो जाएगा, ठीक है। इसका टेन की पावर सेवन का मतलब सेवन जीरो, वन लगा के seven zero, one two three four five six seven zero, इतने अर्ग्स होंगे यहाँ पे वन जोल के अंदर, ठीक है। अब यहाँ पे जैसे पीछे डाइन की बात करी थी तो डाइन यूनिट था किसका, फोर्स का, तो वैसे ही अर्ग ही होता ना, अर्ग, अर्ग भी यहाँ पे यूनिट है ठीक है, ये कौन सा होगा, ये भी सी जी एस होगा, ठीक है, सेंटीमीटर, ग्राम और second system, C G S system होगा यहाँ पे किसका, ये हो जाएगा एनर्जी का, एनर्जी और वर्क का, एनर्जी और वर्क, ठीक है। तो आई होप कि ये सा-, सात क्वेश्चन जितने हमने किए हैं ये आपको क्लियर हो गए होंगे। क्वेश्चन नंबर एट कर लेते हैं, joule is the unit of. तो जोल आप सभी को पता है कि जोल जो होता है वो एनर्जी का यूनिट होता है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, C is the right answer. Question number nine के ऊपर आते हैं, one horse power is equals to. ये मैंने आपको कमेंट बॉक्स के अंदर पूछा था जब मैंने SCIENCE के क्वेश्चंस आपको करवाए थे, ठीक है, मिसक्लिनियस वाले। तो one horse power is equals to कितने वाट होते हैं, तो सा-, सात सौ चालीस वाट होते हैं, सेवन हंड्रेड फोर्टी सिक्स वाट होते हैं। तो option number A is the right answer. Electric current is measured by, जो इलेक्ट्रिक करंट होता है वो हम किससे मेजर करते हैं, एमीटर से करते हैं। यहाँ पे अगर सपोज करो यहाँ पे एमीटर यहाँ पे ऑप्शन में नहीं है तो यहाँ पे एम्पियर होगा, ठीक है, यहाँ पे एम्पियर्स होगा तो उसको टिक कर देना भाई, ठीक है। अब आप सभी को पता कि ये वोल्ट मीटर होता है और एनोमोमीटर, एनोमोमीटर होता है ये विंड की स्पीड, ठीक है, विंड की स्पीड को मेजर करने के लिए यहाँ पे हमने लगाया था, ठीक है। और यहाँ पे वोल्ट मीटर क्या होता है, ये एक इंस्ट्रूमेंट है, यहाँ पे ये एक इंस्ट्रूमेंट है, ये मेजर क्या करता है, measures electric potential circuit, electric potential, P O T E N T I L, sorry pen नहीं चल रहा, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल सर्किट, ठीक है। क्वेश्चन नंबर इलेवन देख लेते हैं, kilo hertz is a unit which measures. Kilo hertz एक यूनिट है, वो क्या मेजर करता है ये बताना। तो यहाँ पे भी जब वर्ड हर्ट्स आएगा ना, हर्ट्स, तो वहाँ पे एक वर्ड यूज हुआ होगा फ्रीक्वेंसी, क्योंकि फ्रीक्वेंसी का यहाँ पे एसआई यूनिट होता है हर्ट्स, तो मतलब यहाँ पे हर्ट्स होगा, वहाँ पे फ्रीक्वेंसी पक्का आएगा। तो यहाँ पे कौन से ऑप्शन में फ्रीक्वेंसी यहाँ पे आपको दिख रहा है तो वहाँ पे वो टिक कर देना फ्रीक्वेंसी। तो option number B is the right answer. Kilo hertz जो होता है वो क्या करता है, ये एक यूनिट है जो क्या मेजर करता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडियो वेव्स फ्रीक्वेंसी यहाँ पे मेजर करता है भाई, ठीक है, रेडियो वेव फ्रीक्वेंसी है ना, उनको मेजर करने के लिए। तो यहाँ पे बात करते हैं अब यहाँ पे वन किलो हर्ट्स की, वन किलो हर्ट्स की, तो ये वन किलो हर्ट्स होते हैं, ये कितने हर्ट्स के बराबर होता है, तो ये होता है टेन की पावर थ्री हर्ट्स। ये चीज़ें जो मैं पढ़ा रहा हूँ ना, ये एसएससी में काफ़ी बार पूछी जाती है, तभी मैं आपको पढ़ा रहा हूँ। वन किलो हर्ट्स हो गया, किलो के बाद कौन सा आएगा, one mega hertz, one mega hertz. तो वन मेगा हर्ट्स जो होता है ना वो टेन की पावर सिक्स हर्ट्स के बराबर हो जाएगा। और बात करते हैं वन यहाँ पे गीगा हर्ट्स, वन गीगा हर्ट्स वो किसके बराबर होगा, टेन की पावर नाइन हर्ट्स के बराबर होगा भाई, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको यहाँ पे नोट डाउन कर लेना इंपॉर्टेंट फैक्ट लिख के, क्योंकि ये काफ़ी बार एग्जाम में पूछे जाते हैं क्वेश्चन। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ की बात कर लें, kilowatt is a unit to measure. देखो किलो वाट जो है ना is a unit to measure, किसको मेजर करता है भाई ये? जैसे मैंने आपको पीछे बताया था कि यहाँ पे किलो हर्ट्स था तो हर्ट्स का फ्रीक्वेंसी के साथ रिलेट होगा। अब यहाँ पे वर्ड आ रहा है वाट, तो वाट आ रहा है ना, तो वाट का आप सभी को पता है कि एसआई यूनिट क्या है, पावर। पावर का एसआई यूनिट होता है ना वाट, तो यहाँ पे इस कहीं भी पावर होगा वो इसका आंसर होगा। Option number B is the right answer, power, ठीक है। अब ये पावर का एसआई यूनिट क्या होता है भाई, पावर का एसआई यूनिट होता है यहाँ पे वॉट होता है, ठीक है। तो question number thirteen, fathom is the unit of. देखो जब भी वर्ड फैथोम आता, मैंने पहले दूसरे क्वेश्चन में आपको बताया था कि फैथोम जब भी आएगा वहां पे depth is the right, right answer होगा, सॉरी डेप्थ इसका क्या होगा, right answer, option number B is right answer. Question number fourteen देख लेते हैं यहाँ पे, the unit of energy in M K S system is. तो पहले बात कर लेते हैं एम के एस है क्या, तो ये हो जाएगा मीटर, किलोमीटर और ऐसे सेकंड, ये वाला सिस्टम, मीटर, किलोमीटर और सेकंड वाला सिस्टम। तो एनर्जी का जो यूनिट है एनर्जी का एम के एस के अंदर वो हो जाएगा यहाँ पे जूल, ठीक है। अभी हमने पीछे पढ़ा था कि जो एनर्जी का जो यूनिट है किसमें, सी जी एस में, वो कौन सा है आपका अर्ग होता है, ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान में देखना कि एम के एस पूछा है या सी जी एस पूछा है। एम के एस पूछा है एनर्जी का तो joule is the right answer, अगर सी जी एस पूछा होता तो erg is the right answer. Question number fifteenth के ऊपर आते हैं, the instrument use to measure electric current is. अभी मैंने पीछे पढ़ाया था आपको कि इलेक्ट्रिक करंट जो होता है उसको यहाँ पे मेजर करने के लिए यहाँ पे क्या यूज होता है यहाँ पे, तो ये एमीटर होगा। जब भी इलेक्ट्रिक करंट आएगा एमीटर ही आंसर होगा भाई, ठीक है जी। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे इलेक्ट्रिक करंट को मेजर करने के लिए कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज होता है, एमीटर यूज होगा। तो इसका right answer option number A. Which of the following is not a unit of time. Time का यूनिट नहीं होना चाहिए, तो यहाँ इनमें से कौन सा भाई, देखो नैनो सेकंड है तो ये सेकंड आ रहा है तो टाइम का यूनिट है, माइक्रो सेकंड है तो टाइम का यूनिट है, सेकंड भी आप सभी को पता है कि टाइम का यूनिट है। Light year is not a unit of time, क्यों? क्योंकि लाइट ईयर जो है ना इसका क्या हो जाएगा यूनिट, इसका यूनिट होता है डिस्टेंस। मैंने आपको दूसरे क्वेश्चन के अंदर ही शायद बताया था पीछे भी वीडियो के अंदर, ठीक है। तो ये किसका है यूनिट है, डिस्टेंस का यूनिट है लाइट ईयर, ना कि टाइम का। तो इसलिए यहाँ पे option number A is the right answer हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर 17 के ऊपर देख लेते हैं, light year is related to, तो या, या बार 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 यही क्वेश्चन आ रहा है तो इसका आंसर डिस्टेंस हो जाएगा, C is the right answer, ठीक है। सॉरी क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, नेक्स्ट टाइम नहीं होगा ऐसा। क्वेश्चन नंबर 18 की बात करते हैं, Richter scale is used for measuring. Richter scale कहाँ पे हम यूज करते हैं? रिक्टर स्केल यहाँ पे कोई भी ऑप्शन होगा यहाँ पे अर्थक्वेक वाला, अर्थक्वेक वाला कोई भी ऑप्शन होगा वो राइट आंसर होगा। Intensity of earthquake is the right answer, ठीक है। तो यहाँ पे सीस्मोग्राफी होता है वो यहाँ पे उसका भी रिलेट होता है अर्थक्वेक के साथ, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर 19 आता है, the instrument used in aircraft to measure the altitude above a fixed level. ये भी मैंने आपको बताया था कि जब मैंने इंस्ट्रूमेंट वाले क्वेश्चन करवाए थे तो जब भी एयरक्राफ्ट की हाइट वाला आएगा, एल्टीट्यूड वाला आएगा, तो एल्टीट्यूड के लिए यहाँ पे एक ही इंस्ट्रूमेंट जो है वो यूज करते हैं हम, वो कौन सा? अल्टीमीटर। अल्टीमीटर मतलब कितनी हाइट के ऊपर है हम भाई, ठीक है। तो D option is the right answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 20 के ऊपर आते हैं, the energy of food is made in. देखो ये एनर्जी किसी फूड की एनर्जी होती है ना वो मेजर होती है उसकी कैलोरीज के ऊपर, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन नंबर कैलोरीज, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 20 है, lux is the SI unit of. काफी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा भी गया वो क्वेश्चन ये काफी बार। Lux, lux is the SI unit of, तो लक्स का जो एसआई यूनिट होता है वो होता है illumination. Intensity of illumination, option number A is the right answer. Question number 22 पे आता है पी ए। पी ए सिंबल है किसका? पास्कल का। तो पास्कल जो है ये यूनिट है किसका? तो ये आप सभी को मैंने बताया था पिछली वीडियो के अंदर, यहाँ पे पास्कल जो है ना ये प्रेशर का है यूनिट, ठीक है। Pascal is the unit for किसका? प्रेशर के लिए। तो option number B is the right answer. Question number 23 के ऊपर आते हैं यहाँ पे, what is the SI unit of temperature. SI unit of temperature, ठीक है। टेम्परेचर का स्टार्टिंग में हमने डिस्कस कर लिया था कि एसआई यूनिट क्या है, केल्विन। तो option number A is the right answer. Question number 24 पे आते हैं, velocity of wind is measured by. जो वेलोसिटी होती है विंड की वो हम किससे मेजर करते हैं? तो ये आप सभी को पता है कि एनेमोमीटर से ही हम करते हैं, ठीक है। विंड की वेलोसिटी एनेमोमीटर से ही होती है यहाँ पे। अब वर्ड करते हैं यहाँ पे स्पीडोमीटर। तो स्पीडोमीटर आप सभी को पता है कि यहाँ पे मोटरसाइकिल के ऊपर ये ऊपर लगा होता है वाला स्पीड वाला, ठीक है, कि कितनी स्पीड है यहाँ पे मेजर हो रही है, तो वही आपका क्या होता है speedometer, to measure the speed of a vehicle, ठीक है। आपको मुझे यहाँ पे बताना है कि यहाँ पे ऑडीमीटर और टेकोमीटर किसके लिए इंस्ट्रूमेंट यूज करते हैं हम। ऑडीमीटर और टेकोमीटर यहाँ पे ये कौन से इंस्ट्रूमेंट यहाँ पे यूज कर सकते हैं हम भाई। तो क्वेश्चन नंबर 25 पे आते हैं, therm. Therm is the unit of. देखो थर्म जो है ना ये हीट का यूनिट है भाई, तो option number B is the right answer. ये भी आपने याद रखना है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पूछा गया क्वेश्चन।
क्वेश्चन नंबर 26 आ गया, hertz is the unit of. Hertz जो है ये किसका यूनिट है, तो ये फ्रिक्वेंसी का यूनिट है, ये भी हमने डिस्कस कर लिया था पीछे अभी, तो option number A is the right answer. Question number 27 के ऊपर आते हैं, मोमेंट ऑफ इनर्शिया इज। तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो है ना ये एक टेंसर क्वांटिटी है, ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 28 है यहाँ पे, the telescope is used for viewing. यो हम टेलीस्कोप जो हम यूज़ करते हैं यहाँ पे, वो हम किसके लिए करते हैं व्यूइंग, किसके लिए, दूर वाला ऑब्जेक्ट। जो भी हम यहाँ पे जो हम हमसे दूर ऑब्जेक्ट्स जो होते हैं ना, जैसे रात को हम स्टार्स वगैरह देख सकते हैं, ठीक है, मून्स को हम देख सकते हैं, तो with the help of telescope से हम देख सकते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा ए डिस्टेंट ऑब्जेक्ट, ठीक है, दूर दूर के ऑब्जेक्ट। तो यहाँ पे आपको मुझे ये बताना है, ये यहाँ पे बिल्कुल स्मॉल ऑब्जेक्ट्स होते हैं, ये हम किससे देखते हैं, स्मॉल ऑब्जेक्ट्स, बिल्कुल ये स्मॉल ऑब्जेक्ट्स होते हैं छोटे छोटे, जो हम अपनी नेक्ड आई से नहीं देख सकते, but with the help of कोई, आ, यहाँ पे इंस्ट्रूमेंट होता है जिससे हम वो देख सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 29 देख लेते हैं यहाँ पे, lumen is a unit of. Lumen जो है ये किसका यूनिट है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number A luminous flux. तो luminous flux is the right answer. Question number 30 की बात करते हैं, the unit of noise pollution is. तो इसका आंसर हो जाएगा डेसिबल। जब भी यहाँ पे नॉइस मतलब साउंड के रिलेटेड कुछ भी आएगा ना, उसका यूनिट है तो वो क्या हो जाएगा, डेसिबल ही हो जाएगा। Question number 31, photon is the fundamental unit of. देखो जब भी फोटोन क्या है, एक लाइट है, ठीक है, तो जो ये फंडामेंटल यूनिट है तो ये किसका होगा, तो ये लाइट का ही होगा। यहाँ पे option number D is the right answer. Question number 32, the SI unit of intensity of sound is. अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, साउंड ऐसे एसआई यूनिट साउंड का क्या होता है, डेसिबल, ठीक है, डेसिबल होता है। बट यहाँ पे तो यहाँ पे डेसिबल कहीं हमें दिख ही नहीं रहा, यहाँ पे दिख रहा है watt per square metre, joule per square metre, newton per square metre, tesla per square metre. तो यहाँ पे इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, वाट पर स्क्वायर मीटर, ठीक है, watt per square metre is the right answer. अगर कल को ऐसा ना दिखा आपको तो ऐसा भी दिख सकता है, वाट पर का मतलब होता है डिवाइड और किसका, मीटर का स्क्वायर, ऐसे भी दिख सकता है। और ऐसे नहीं दिखा आपको तो ऐसे भी दिख सकता है वाट मीटर माइनस टू। ये माइनस टू यहाँ पे कैसे आया कि ये ऐसे होता है वाट अपॉन मीटर स्क्वायर, ये प्लस में होता है, जब हम इसको ये टर्म हम ऊपर ले आते हैं ना तो ये माइनस में आ जाती है, ठीक है, तो ऐसे आते हैं भाई। तो ये यहाँ पे नोट डाउन कर लेना, ये ऐसा यूनिट है इंटेंसिटी ऑफ साउंड का, वो वाट पर स्क्वायर मीटर भी हो सकता है, डेसिबल तो है ही है। क्वेश्चन नंबर 33 के ऊपर आते हैं, what is the SI unit of acceleration. अब यहाँ पे एक्सेलरेशन का एसआई यूनिट पूछा है, ठीक है, तो उसका क्या हो जाएगा, मीटर पर सेकंड स्क्वायर ही आंसर होगा। Option number A is the right answer. क्या हो जाएगा, metre per second square is the right answer.
इसको हम यहाँ पे जैसे पीछे वाट पर सेकंड में लिखा था तो इसको हम भी हम लिख सकते हैं मीटर सेकंड माइनस टू, ठीक है, ऐसे भी लिख सकते हैं। अगर कल को ऐसे ऑप्शन ना दिए हों तो ऐसे दिए हों तो यहाँ पे आपको पता होना चाहिए मीटर पर सेकंड स्क्वायर ऐसा। तो क्वेश्चन नंबर 34 के ऊपर आते हैं। क्वेश्चन नंबर 34 था rate of change of momentum, ठीक है। अब यहाँ पे न्यूटन सेकंड लॉ यहाँ पे आप सभी को पता होगा, तो उसके ऊपर यहाँ पे rate of change of momentum को हम क्या बोलते हैं, फोर्स। तो option number C is the right answer होगा इसका। क्वेश्चन नंबर 35 की बात करते हैं, what is the unit of torque. Torque का यूनिट क्या है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है भाई, ठीक है, क्योंकि आज मैं जितने भी क्वेश्चन कराऊंगा वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वो एग्जाम में आपसे पक्का उन्हीं से उनसे बाहर से कुछ आने नहीं वाला भाई, सीधी बात है, ठीक है। अगर आप क्वेश्चन देखोगे तो आप सभी को पता चल ही जाएगा भाई। तो यहाँ पे टॉर्क का यूनिट हो जाएगा यहाँ पे न्यूटन मीटर, ठीक है। तो न्यूटन मीटर यहाँ पे option number B is the right answer हो जाएगा, newton metre. Question number 36 की बात करते हैं हम, तो क्या पूछा गया यहाँ पे, what is the SI unit of force. तो फोर्स का एसआई यूनिट न्यूटन होता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। 37 की बात करते हैं, the SI unit of electric charge is. जब भी यहाँ पे चार्ज आता है तो वहाँ पे वर्ड आता है कूलम, तो एसआई यूनिट क्या हो जाएगा इलेक्ट्रिक चार्ज का, कूलम। तो option number B is the right answer. Question number 38, Faraday is the unit of. Faraday जो है ना ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसको नोट डाउन कर लेना, ये काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, capacitance. Option number C is the right answer. What is the SI unit of electromotive force. Electromotive force का एसआई यूनिट क्या होता है, तो यहाँ पे इसका आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, वोल्ट, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 40 के ऊपर आते हैं, SI unit of magnetic flux. Magnetic flux का जो एसआई यूनिट होता है वो होता है वेबर, तो इसका A option is the right answer. Question number 41 की बात करते हैं, the SI unit of power of lens is. अब ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और बड़ी बार एग्जाम में पूछा भी गया हुआ है, ठीक है। तो इसको मैं यहाँ पे क्रॉस कर लेता हूँ यहाँ पे। तो पावर ऑफ लेंस का जो एसआई यूनिट होता है वो होता है डायप्टर, तो option number C is the right answer. 42 की बात करते हैं, what is the SI unit of inductance. Inductance का एसआई यूनिट क्या होता है, तो इसका हो जाएगा henry. Option number C is the right answer. Question number 48 के ऊपर बढ़ते हैं यहाँ पे 43 के ऊपर, the SI unit of resistance. देखो रेजिस्टेंस का जो एसआई यूनिट होता है वो होता है ओम, ठीक है, तो A is the right answer. Question number 44 के ऊपर आते हैं, यहाँ पे क्वेश्चन लिखा है what is the unit of the physical quantity entropy. Entropy क्या एक फिजिकल क्वांटिटी है और उसका यूनिट हमसे पूछ रहा है, ठीक है। ये क्वेश्चन भी काफ़ी आते हैं फिजिकल क्वांटिटी के ऊपर और उनके यूनिट के ऊपर। तो यहाँ पे 44 का आंसर हो जाएगा सी, पास्कल पर केल्विन, ठीक है, पास्कल पर केल्विन। पास्कल का सिंबल पी ए, पर मतलब डिवाइड और केल्विन का के, ठीक है।
Pascal per kelvin is the right answer. 45 के ऊपर आते हैं, यहाँ पे पूछ रहा है what is the unit of the physical quantity jerk. अब ये यर्क क्या होता है भाई, जब यहाँ पे हम गाड़ी में बैठे होते हैं तो कई बार ड्राइवर क्या होता है कि पहले गियर के अंदर ही स्पीड इंक्रीज कर देता है और हमें एक क्या लगता है, झटका सा लगता है, ठीक है, उसी को हम बोलते हैं जर्क। तो यहाँ पे जर्क भी एक क्या है, फिजिकल क्वांटिटी है और उसका यहाँ पे यूनिट हमसे पूछ रहा है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा मीटर पर सेकंड क्यूब, ठीक है, मीटर पर सेकंड क्यूब होगा इसका राइट आंसर। तो क्वेश्चन नंबर 46 के ऊपर आते हैं, physical quantity magnetic field strength की पूछ रहा है इस बार, ठीक है, मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ की यहाँ पे यूनिट पूछी गई है, तो उसका हो जाएगा एम्पियर पर मीटर, ठीक है, तो option D is the right answer. Question number 47 के ऊपर बढ़ते हैं, what is the SI unit of amount of substance, ठीक है, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस हमने पहले पहले पेज के ऊपर ही पढ़ा था, तो उसका SI UNIT होता है मोल, ठीक है, ये one of the 7 physical quantity में से है ये, ठीक है, तो SI UNIT क्या हो जाएगा, सब्सटेंस का मोल हो जाएगा। Now come to question number 48, हमें ये बोला गया है the unit of which physical quantity is not pascal. इनमें से कौन सी वो फिजिकल क्वांटिटी है जिसका यो ना यूनिट पास्कल नहीं होगा। तो ये पास्कल है, ये यूनिट है किसका, प्रेशर का। पहले तो ये आप सभी को बताइए, हमने डिस्कस भी कर लिया था पीछे वीडियो के अंदर, ठीक है। और यहाँ पे बात करते हैं स्ट्रेस की, तो स्ट्रेस भी क्या है, ठीक है, पास्कल का ही यूनिट है, यंग मॉडुलस भी है और प्रेशर भी हो गया। तो बचा कौन सा ऑप्शन, मोमेंट ऑफ इनर्शिया। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो है ना, ये यूनिट नहीं है पास्कल का। तो क्वेश्चन नंबर 49 के ऊपर आते हैं, यहाँ पे what is the unit of physical quantity electrical conductance. Electrical conductance यहाँ पे मुझे इसका यूनिट बताना है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा siemens. Option number D is the right answer. जितने भी गाइस मैं आपको क्वेश्चंस करवा रहा हूँ ना, ये सारे के सारे प्रीवियस ईयर के अंदर आया हुआ है और आपको इनमें से सारे के सारे क्वेश्चंस करने हैं भाई, ठीक है। जितने मैं आपको कराऊंगा MCQ से सिलेबस वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। पुराने जितने भी पेपर हुए हैं मैंने सभी उनसे उठाए हुए हैं ये क्वेश्चंस, तो स्किप मत करना वीडियो के ऊपर। लास्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, what is the SI unit of magnetic induction का जो SI UNIT है वो क्या है यहाँ पे, तो आप सभी को शायद पता भी होगा, गॉस इसका आंसर हो जाएगा। गॉस जो है ना ये SI UNIT है किसका, मैग्नेटिक इंडक्शन का, ठीक है। तो I hope कि जितने भी आज हमने 50 क्वेश्चंस किए हैं वो आपको समझ आ गए होंगे। अब ये 50 क्वेश्चन है SI सिस्टम को, इससे बाहर से क्वेश्चन कौन सा आपका बन सकता है तो आप सभी को पता है कि इससे बाहर से तो कुछ बन नहीं पाएगा, ठीक है। जितने भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है वो सारे के सारे मैंने डिस्कस कर लिए हुए हैं। तो ऐसे ही आप देख लेते हैं, थोड़ी सी रिवीजन कर लेते हैं इसके ऊपर। तो यहाँ पे रिवीजन के लिए यहाँ पे मैंने रखा है क्वांटिटी और ये इसके SI UNIT है। जैसा फोर्स है, फोर्स की यहाँ पे क्या हो जाएगा, न्यूटन हो जाएगा SI unit, symbol N. Work का SI UNIT होता है जूल, एनर्जी का SI UNIT होता है जूल, पावर का क्या हो जाएगा वाट, प्रेशर का क्या हो जाएगा पास्कल या न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, हीट का होता है यहाँ पे जूल, रेजिस्टेंस का ऐसा यूनिट हो जाएगा ओम, ठीक है। और वैसे ही टेम्परेचर का केल्विन, चार्ज का यहाँ पे कूलम, ल्यूमिनस इंटेंसिटी का होता है कैंडला, ये हमने नहीं पढ़ा तो ये याद रखना आप। पावर ऑफ लेंस हमने पढ़ लिया है, ठीक है, डायोप्टर। इंटेंसिटी ऑफ साउंड भी हमने पढ़ लिया है, डेसिबल। मैग्नेटिक इंडक्शन भी हमने पढ़ लिया, गॉस। इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स भी हमने पढ़ लिया, यहाँ पे इसका हो जाएगा वोल्ट। और इलेक्ट्रिक करंट का हो जाएगा यहाँ पे एम्पेयर। फास्ट रिवीजन करवा रहा हूँ यहाँ पे, क्योंकि ये चीज़ें पढ़ी होती है ना, वो चीज़ें ज़्यादा रिवीजन होती है। सरफेस टेंशन मैंने नहीं करवाया, तो सरफेस टेंशन का ये क्या हो जाएगा, न्यूटन पर मीटर हो जाएगा। फ्रिक्वेंसी पढ़ ली हर्ट्स, वेलोसिटी क्या होती है मीटर पर सेकंड, ये आप सभी को पता है। और एसेलरेशन यहाँ पे अभी मैंने आपको पढ़ाया मीटर पर सेकंड स्क्वायर। डेंसिटी नहीं पढ़ी तो किलोग्राम पर मीटर क्यूब। कैपेसिटेंसी हमने पढ़ लिया फेरेड, इंडक्टेंस हमने पढ़ लिया हेनरी, मैग्नेटिक फ्लक्स भी आपको बता दिया वीवर, मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी यहाँ पे आ जाएगा टेस्ला। टेस्ला का मैंने नहीं बनाया यहाँ पे पढ़ाया, तो यहाँ पे मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी का हो जाएगा टेस्ला। तो रेडियो एक्टिविटी का ये गाइस ये इंपॉर्टेंट है, तो इसका आंसर हो जाएगा बैकुरल। और यहाँ पे सॉरी ल्यूमिनस फ्लक्स का हो जाएगा ल्यूमन। तो ये चीज़ें हैं, ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है, ये चीज़ें यहाँ पे देख लेना, जो चीज़ें मैंने नहीं पढ़ाई हैं क्वेश्चंस के ऊपर। सो थैंक यू फ्रेंड्स, आज का जो लेक्चर है वो मेरा इतना ही था। So thanks for watching. Please अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दें, शेयर कर दें और कमेंट कर दें। यहाँ पे सुबह की मैं वीडियो बना रहा हूँ और अभी शाम को यहाँ पे अपलोड होने को आ रही है, ठीक है। कितनी मेहनत कर रहे हैं आपके लिए, बस आपका एक ही काम है कि बस यहाँ पे एक थम्स अप कर देना यार, बस वीडियो लाइक कर दो, ठीक है। और अच्छी लगी तो कमेंट भी आप कर सकते हैं। सो थैंक यू. ऐसा ही अगर आप चाहते हैं कि मैं सेकेंड चैप्टर या मोशन है उसके भी MCQs इतने लेके आऊँ, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स के अंदर पक्का मुझे इसका आंसर देना, ठीक है। और हमारे चैनल पे अगर आप न्यू हैं तो प्लीज़ उसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को टिक कर लें आने वाली जितनी भी नोटिफिकेशन होगी वीडियोस की। So thank you and have a nice day.